भाई और भेनों ये वो समय है जब हमें बैक टू बेजिक और मार्ट फर फूचर दोनों में संतुलन साधना है जब मैं बैक टू बेजिक कहता हूँ तब मेरा आशा है हमारी पारमपारिक क्रशी की उस ताकत से हैं जिसमें आज की अधिकतर चुनोतियों से जुड़ा सुरक्षा कवज था पारमपारिक रूप से हम खेती परशुपालन और मच्छपालन एक साथ करते आए हैं इसके अलावा एक साथ एकी खेत में एकी समय पर कई फसलों को भी उगाया जाता था यानि पहले हमारे देश की एग्रिकल्चर मल्टी कल्चर थी लेकिन ये धीरे धीरे मोनो कल्चर में बदलती चली गई बिन बिन परिस्थित्यों की वज़े से किसान एक ही फसल उगाने लग गया इस सित्य को भी हमें मिलकर बदलना ही होगा आज जब क्लाइमेट चेंग की चुनोती बढ़ रही है तो हमें अपने कारियों की गति को भी बढ़ाना होगा बीते वर्सों में इसी भावना को हमने किसानों की आएमें बढ़ोतरी करने के लिए भी प्रोसाइट किया है किसान को सिर्फ फसल आधारित इंकम सिस्टिम से बहार निकाल कर उन्हें वेल्यू एडिशन और खेती के अन्य विकल्पों के लिए भी प्रेरित किया जा रहा है और छोटे किसानों के इसकी बहुत जरूरत है और इसलिए हमने पूरा ध्यान सो में से अस्सी जो छोटे किसान है उन पर लगाना ही है और हमारे किसानों के लिए इसमें पसुपालन और मत्सेपालन के साथ मदुमख्य पालन, खेत में सौर और जा उत्पादन, कचरे से कंचन यानि इथेनौल, बायो फ्यूल, ऐसे विकल्प भी किसानों को दिये जा रहे हैं मुझे खुशी है कि 36 गड़ समेत देश के किसान इनी तेजी से इन सारी नई नई बातों को अपना रहे हैं